हेलो नमस्कार किसान भाइयों, गेहूँ बुआई किए हुए जब हमें 25 से 30 दिन के आसपास हो जाते हैं, इस समय पर लगभग लगभग सभी किसान भाई अपने गेहूँ की फसल में पहली सिंचाई कर देते हैं और पहली सिंचाई करने के लगभग तीन से चार दिन के बाद में वह पहली यूरिया का इस्तेमाल करते हैं। किसान भाइयों, जब हम गेहूं में यूरिया का प्रयोग करते हैं तो उसका रिजल्ट भी हमें काफी बढ़िया मिलता है, लेकिन यदि इसी समय किसान भाइयों हम 150 से लेकर 200 रुपया और खर्च करके कुछ और खास चीजों को मिलाकर यूरिया में डाल दें तो गेहूं की ग्रोथ बहुत ही अच्छे से होगी, कल्लों की संख्या किसान भाइयों अधिक आएगी, फुटाव ज्यादा होगा, पौधों में क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ेगी, जिससे किसान भाइयों हमारा जो पौधा है वह जमीन से अधिक मात्रा में पोषक तत्वों को ग्रहण करेगा और अधिक पोषक तत्व किसान भाइयों हमारे गेहूं के पौधे को प्राप्त होंगे तो हमारी गेहूं की फसल का जो है संपूर्ण विकास हो पाएगा। तो किसान साथियों, गेहूं में पहले यूरिया के साथ हमें कौन-कौन सी चीजों को मिलाकर डालना चाहिए जिससे हमारे गेहूं के पौधे का संपूर्ण विकास हो सके, जानने के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। किसान भाइयों, गेहूं में जब हम पहली यूरिया का प्रयोग करते हैं तब हमारी गेहूं की फसल की जो अवस्था है 28 से 30 दिन के आसपास की होती है। यदि इस समय किसान भाइयों हम यूरिया के साथ में कुछ और खास चीजें डालेंगे तो और भी फायदा हमारी गेहूं की फसल को मिलेगा। किसान भाइयों, ये जो हमारी गेहूं की फसल की अवस्था होती है, इस समय हमारा जो गेहूं का पौधा होता है वह बहुत ही ज्यादा बिजी होता है, क्योंकि किसान भाइयों इस समय हमारे गेहूं के पौधे में जड़ें भी निकलना शुरू हो जाती हैं और हमारा जो गेहूं का पौधा है वह ऊपर की तरफ विकास और वृद्धि भी काफी तेजी से कर रहा होता है। इस समय हमारे गेहूं के पौधे को बहुत सारे भर भर के न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है। यदि इस समय हम सारे न्यूट्रिएंट्स किसान भाइयों सही मात्रा में डाल दें तो शुरुआती अवस्था से जो हमारी गेहूं की फसल है वह बहुत ही शानदार ग्रोथ और बहुत ही अच्छी टिलिंग लेकर चलेगी। तो पहले यूरिया किसान भाइयों जो आपको डालनी है उसकी जो मात्रा रखनी है आपको लगभग 40 से 45 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से डालनी है। अब आइए जानते हैं किसान भाइयों उन कुछ खास चीजों के बारे में जिनको आपको यूरिया में मिलाकर डालना चाहिए। किसान भाइयों, आपको लेना है जिंक सल्फेट जो 33% वाला आता है लगभग 800 ग्राम। फिर आपको लेना है फेरस सल्फेट 19% वाला लगभग 600 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और आपको लेना है लगभग 100 ग्राम बोरोन, और आपको लेना है मैग्नीज सल्फेट किसान भाइयों लगभग 400 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इन सभी का किसान भाइयों आपको अलग-अलग घोल बना लेना है और यूरिया डालने के लगभग 3 से 4 दिन के बाद में आपको इसका स्प्रे कर देना है।
स्प्रे में जो मात्रा आपको रखनी है किसान भाइयों, इतनी ही आपको रखनी है प्रति एकड़ के हिसाब से। लगभग 100 से लेकर 120 लीटर पानी में घोल बनाकर आप स्प्रे कर सकते हैं। इसको डालने के बाद में किसान भाइयों, आपके गेहूं की जो ग्रोथ होगी वह बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी तरीके से होगी। गेहूं में जो जड़ों का विकास है किसान भाइयों, वह बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छे से होगा। गेहूं की फसल का पीलापन भी दूर हो जाएगा। अगर आपकी फसल दब रही होगी किसान भाइयों, वह भी मात्र 8 से 10 दिन में लहा लहा उठेगी। इसको डालने से किसान भाइयों जो सबसे बड़ा फायदा होगा, गेहूं में जो कल्ले बनाने की निर्माण की प्रक्रिया है उसमें तेजी आएगी, जिससे किसान भाइयों प्रति पौधे में अधिक से अधिक फुटा होगा और अधिक कल्लों की संख्या होगी किसान भाइयों तो अधिक बालियां बनेंगी, अधिक बालियां बनेंगी तो अधिक दाने का भरा होगा और जब ज्यादा दाने का भरा होगा तब हमको अच्छी पैदावार प्राप्त होगी। तो जब आप गेहूं की फसल में पहली यूरिया का उपयोग करें, उसी समय आपको इन सभी चीजों को भी मिलाकर जरूर डालना चाहिए। आपकी फसल का किसान भाइयों संपूर्ण विकास होगा और भविष्य में आपको काफी अच्छी पैदावार प्राप्त होगी। I hope video आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।